दोस्तों, इस वीडियो में आपको समझाने वाला हूं text to speech YouTube channel monetize होते हैं या नहीं। बट उससे पहले आपको बता दूं, कल मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी जो कि एआई वॉइस जनरेटेड वीडियोस के लिए थी। उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आप एआई जनरेटेड वीडियोस को मोनेटाइज कर सकते हैं। कोई भी टेंशन नहीं लेने का, वीडियो आप देख लो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। उसी वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि text to speech YouTube channel monetize होते हैं या नहीं। यस, मैं आपको यहां से Technical israr यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको बताना चाहता हूं कि text to speech YouTube channel monetize होते हैं, बट उसकी कुछ कंडीशंस है, वो कंडीशंस आपको फॉलो करना पड़ेगा। जब आपका यूट्यूब चैनल अंडर व्यू में जाता है और जो अंडर व्यूअर होता है वो चेक करता है आपके यूट्यूब चैनल को, वो भी रिजेक्ट नहीं कर सकता। अगर आप text to speech YouTube channel के सिर्फ तीन से चार पॉइंट याद रखोगे, अगर वो आपने रख लिए, आप किसी भी चैनल को मोनेटाइज करा सकते हैं, यानी कि text to speech YouTube channel को मोनेटाइज किया जा सकता है। वीडियो में आपको राइट और करेक्ट इंफॉर्मेशन तो मिलेगी, बट काफी सारे जो लोग हैं हमारी वीडियोस को देखते हैं बट वीडियोस को लाइक नहीं करते हैं और ना ही चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। मैं आपसे क्या ही बोलूं, मैं अपने दिल से आपसे रिक्वेस्ट कर सकता हूं कि वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आपको पता है कि हम वीडियो क्वालिटी के साथ विश्वास भी देते हैं। अगर एक लाइन में आपको समझाऊं कि text to speech YouTube channel monetize होते हैं या नहीं, तो मेरा कहना है यस होते हैं। बट कहीं पे भी अगर आप यूट्यूब की मोनेटाइजेशन पॉलिसीज के बारे में पढ़ोगे, छानोगे, पूरा आर्टिकल को देखोगे, कहीं भी text to speech YouTube channel का जिक्र नहीं हुआ है। बट कई सारे ऐसे यूट्यूब चैनल हैं जो टेक्स्ट टू स्पीच पे काम करते हैं और उन चैनलों का जो मोनेटाइजेशन है वो ऑन है। बट वो चैनल किस टाइप के है, कैसे है, वो ही इस वीडियो में आपको समझाऊंगा। आपको किन बातों का याद रखना है और किन बातों को याद रखे आप उस पर काम करेंगे तो डेफिनेटली आपका text to speech YouTube channel monetize हो जाएगा। लास्ट में एक पॉइंट भी बताऊंगा कि text to speech YouTube channel पे काम क्यों नहीं करना चाहिए, इसका एक ड्रॉबैक भी है जो कि आगे लास्ट में वीडियो में बताऊंगा। काफी सारे लोगों को नहीं पता कि text to speech YouTube channel क्या होता है। देखो, अब मान लिया जाए आप कोई स्टोरी लिख रहे हो और वो स्टोरी आप किसी रोबोट के थ्रू या फिर अपनी बहुत सारी वॉइस को रोबोट के तरीके से बना के और आप उसको पढ़ रहे हो, तो इसी को टेक्स्ट टू स्पीच बोला जाता है। किसी सर्वर के द्वारा या फिर किसी वेबसाइट के द्वारा या फिर किसी वॉइस चेंजर के द्वारा या किसी रोबोट के आवाज में अगर आप आवाज निकाल रहे हो तो ऐसे में टेक्स्ट टू स्पीच बोला जाता है। Text to speech YouTube channel मैं बार बार कहा है और अभी भी कहता हूं कि मोनेटाइज किया जा सकता है। उसकी कंडीशंस आप सुन लिए। पहली कंडीशन, अगर वो कंटेंट आपका है और उस पर आप टेक्स्ट टू स्पीच कर रहे हो तो डेफिनेटली मोनेटाइज हो जाएगा। एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं कि कई सारे यूट्यूब चैनल आपने देखे होंगे, क्राफ्ट के चैनल होते हैं, उस पर कुछ वो डिज़ाइन बनाते हैं, कुछ आर्ट्स का बनाते हैं, कई बार वो कुछ खिलौने बना देते हैं अपनी आर्ट्स क्राफ्ट के चैनल को। तो ऐसे में किसकी क्रिएटिविटी है? उस बंदे की क्रिएटिविटी है। कागज किसका लगेगा? उस बंदे का लगा है। स्केच किसकी लगी है? उसका, उस बंदे का लगा है। कलर किसके लगे है? उस बंदे का लगा है। यानी कि उसका रॉ मटेरियल किसका है? उसका खुद का है। अगर ऐसे चैनल पे आप टेक्स्ट टू स्पीच करोगे तो डेफिनेटली आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। आप सिलाई करते हो अपने घर में और आपने कैमरे को सेट कर लिया और उसके बाद उसको रिकॉर्ड कर लिया। रिकॉर्ड करने के बाद में आपने उसमें टेक्स्ट टू स्पीच से अपनी वॉइस को डाला या रोबोट वॉइस को डाला, तो ऐसे में वो चैनल भी मोनेटाइज होएगा। क्यों होगा? क्योंकि जो आप सिलाई कर रहे हो वो आप खुद हो, रॉ मटेरियल खुद है, यानी कि आपने कहीं से उसको कहीं से भी कॉपी नहीं किया, वो कंटेंट आपका कंटेंट है। बात करते हैं तीसरे पॉइंट की। यहां पे है, अगर आपका यूट्यूब चैनल किचन के रिगार्डिंग है और आप अपने कैमरे को फिक्स करके दाल बना रहे हो, दाल मखनी बना रहे हो, पनीर बना रहे हो, समोसा बना रहे हो, दही बना रहे हो, लस्सी बना रहे हो, जूस बना रहे हो, और ऐसे में आप टेक्स्ट टू स्पीच का इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसे में वो कंटेंट आपका है और आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। अगर किसी यूट्यूबर को भी दिक्कत है वो कमेंट करके मुझे बताइए, मैं उसको फ़ोन पे भी समझा दूंगा और साथ ही साथ इंस्टाग्राम पे आइए उस पर कॉल करके भी समझा दूंगा अगर किसी को दिक्कत है। यानी कि ऐसा कंटेंट जो खुद का कंटेंट है और उसमें आपने टेक्स्ट टू स्पीच किया है तो डेफिनेटली आपका यूट्यूब चैनल यहां पे हो जाएगा बिल्कुल मोनेटाइज। कई बार आपने देखे होंगे कई तरह के कार्टून है, ठीक है, और वो कार्टून पे टेक्स्ट टू स्पीच बंदा लगाता है और वो मोनेटाइज हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसके जो कैरेक्टर है, उसकी जो रॉ मटेरियल है वो उसका खुद का है। यानी कि एक ऐसा कंटेंट जो खुद का है, जो कहीं से कॉपी नहीं किया गया और उस पर टेक्स्ट टू स्पीच आप कर रहे हो तो डेफिनेटली आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। अब ऐसा पॉइंट आपको बताने वाला हूं जिसमें आपका यूट्यूब चैनल बिल्कुल भी मोनेटाइज नहीं होगा। जैसे कि चैनल होता है फैक्ट्स के रिगार्डिंग, फैक्ट्स के रिगार्डिंग चैनल है और आपने कहीं से भी कोई वीडियोस को डाउनलोड किया और उस वीडियो को डाउनलोड करके आपने उसमें एडिट किया और उसके बाद उस पर टेक्स्ट टू स्पीच किया, तो उस पर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा, क्योंकि आपके ना तो उसमें आवाज़ है, नहीं आपका रॉ मटेरियल आपका है, इसी वजह से वो चैनल मोनेटाइज नहीं होंगे। यानी कि अगर आप किसी दूसरे यूट्यूबर का या दूसरे कंटेंट क्रिएटर का या दूसरे प्लेटफॉर्म से आप किसी भी वीडियोस को, किसी भी फुटेज को डाउनलोड करते हैं और उसमें टेक्स्ट टू स्पीच लगाते हैं तो वो चैनल मोनेटाइज नहीं होते। बहुत कम रियर आपने देखे होंगे वो चैनल मोनेटाइज होंगे, पर वो नहीं होते। इसी वजह से मैंने चार पॉइंट आपको समझाए हैं, तीन आपको राइट समझा दिए, एक आपको ऐसा समझा दिया कि text to speech channel monetize नहीं होगा। दूसरा लास्ट में एक ड्रॉबैक है टेक्स्ट टू स्पीच का। जब आप किसी भी अपने रॉ मटेरियल पे, आपकी खुद की वीडियो पे टेक्स्ट टू स्पीच करते हैं तो ऐसे में उसकी आपकी जो आवाज़ है वो लोग बात नहीं जानेंगे, आपकी वैल्यू नहीं बढ़ेगी और आपकी जो फेस वैल्यू है या फिर वॉइस की जो आपकी खुद की वैल्यू है वो नहीं इंक्रीज कर पाओगे, क्योंकि वो रियल आवाज़ आपकी नहीं है। तो इसी वजह से टेक्स्ट टू स्पीच पे काम ना करके आप अपनी आवाज़ में काम करिए, अपनी स्पीच पे, अपनी कमेंट्री पे काम करिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो डेफिनेटली आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। वैसे text to speech YouTube channel बंदे क्यों बनाते हैं? वो बड़े अधिकारी होते हैं या आ, या वो मतलब नौकरी करते हैं, वो अपनी आवाज़ को नहीं दिखा सकते, वो लोग ही टेक्स्ट टू स्पीच करते हैं, वो कर सकते हैं, बट उसका रू का रॉ मटेरियल उसकी खुद की वीडियो होनी चाहिए। खुद की वीडियो पे वो टेक्स्ट टू स्पीच करेगा तो चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। वैसे कई सारे चैनल मेरे पास है जो मैं आपको दिखा सकता हूं, बट अभी दिखाना नहीं चाहता। अगर आपको दिक्कत है, परेशानी है, बताइए, एक वीडियो और बना दूंगा, उसमें आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से text to speech YouTube channel भी मोनेटाइज है और अंधाधुन पैसे कमा रहे हैं। वीडियो अगर वाकई में आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आपको पता है कि हम क्वालिटी वीडियो के साथ विश्वास भी देते हैं।